Hello students, welcome to Shubham lecturer channel. तो स्टूडेंट, इस video में हम क्लास ट्वेल्व ऑर्गेनिक chemistry के first chapter halo alkane and halo arene के एक इंपॉर्टेंट प्रयोगशाला विधि के बारे में डिस्कस करेंगे। इसका नाम है chloroform banane ki prayogshala vidhi। तो इस video में हम देखिए क्या क्या समझेंगे कि chloroform की प्रयोगशाला विधि में हम कैसे बनाते हैं reaction, Chitra Ke sath कैसे समझें, हम चित्र को भी समझेंगे। तीसरा है भौतिक गुण और चौथा है रासायनिक गुण और पांचवा है उपयोग। यानी कि इन सभी टॉपिक को हम इस video में डिस्कस करेंगे, जो कि आपके बोर्ड एग्जाम में पाँच नंबर का पूछा जाता है। अगर ये आप फाइनली देखते हैं तो आपको पाँच नंबर मिल जाएगा। उसके बाद में देखिए इस चित्र को हम समझेंगे, चित्र आपके सामने है। इस चित्र को हम समझेंगे कौन किस प्रकार से जो है chloroform का निर्माण होता है। तो सबसे पहले हम क्या समझते हैं अपने फर्स्ट टॉपिक को कि chloroform banane ki prayogshala vidhi। तो इससे पहले मैंने आपको कई विधियां बताई है, डाई एथिल ईथर बनाना, हैबर विधि, तो सबका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से जाकर देख सकते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले हम बात करते हैं chloroform. तो देखिए chloroform का सबसे पहले रासायनिक सूत्र क्या होता है, इसको जानना जरूरी है। तो रासायनिक सूत्र जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं केमिकल फार्मूला। तो देखिए chloroform का जो रासायनिक सूत्र होता है वो होता है C H C L three. ठीक है, ये आपका हो गया chloroform का रासायनिक सूत्र। अगर बात करें इसके आईयूपीएसी नाम का, आईयूपीएसी नेम, ठीक है, तो आईयूपीएसी नाम अगर हम इसका लिखें तो इसका आपका क्या हो जाएगा, थ्री से क्या हो जाएगा, ट्राई, ठीक है, क्लोरोमेथेन। तो देखिए ट्राई क्लोरोमेथेन, समझ में आया। तो रासायनिक सूत्र C H C L three, I U P A C नाम ट्राइक्लोरोमेथेन, समझ में आया इतना। अब हम समझते हैं प्रयोगशाला विधि। तो इसको समझने से पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि आप इस video को लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि इसे मैंने बहुत ही मेहनत से बनाया है और आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छे से Chitra Ke sath मैं समझाऊंगा, तो इसको आप लाइक जरूर कीजिएगा, ठीक है, ताकि और भी बच्चों के पास पहुँच सके। तो देखिए सबसे पहला क्या है हमारा टॉपिक, प्रयोगशाला विधि। तो हम इसे प्रयोगशाला विधि में, प्रयोगशाला में कैसे बनाते हैं पहले उसको समझ लेते हैं, reaction को, उसके बाद में हम चित्र को समझेंगे। ठीक है, तो देखिए reaction क्या है आपका, जब एथिल अल्कोहल को नम विरंजक चूर्ण, जिसका फार्मूला होता है C A O C L two, विरंजक चूर्ण का, ठीक है, के साथ मिलाकर आसवन किया जाता है तब chloroform प्राप्त होता है। Chloroform का formula C H C L three. ठीक है, अब यहाँ पर एक टॉपिक आपका आया है आसवन। ठीक है, आसवन क्या होता है, तो आसवन को समझ लेते हैं। तो देखिए स्टूडेंट, मैं यहाँ पर थोड़ा सा आपको आसवन बता देता हूँ, आगे मैं चित्र में समझाऊंगा। ठीक है, तो आसवन वह विधि होती है जिसमें द्रव को वाष्प में परिवर्तित करके किसी दूसरे स्थान पर भेजा जाता है, जहां उसे ठंडा करके पुनः उसी अवस्था में प्राप्त कर लिया जाता है, द्रव अवस्था में। ठीक है, तो अभी मैं समझाऊंगा चित्र में। तो देखिए क्या होता है, जब एथिल अल्कोहल को नम विरंजक चूर्ण, अब विरंजक चूर्ण आपका क्या है स्टूडेंट, नम है। ठीक है, तो नम विरंजक चूर्ण को हम कैसे लिखेंगे, तो देखिए C A O C L two, ये आपका फार्मूला है विरंजक चूर्ण का, ठीक है। तो विरंजक चूर्ण को अगर आपको नम बनाना है थोड़ा सा तो आपको एच टू ओ से क्रिया करानी पड़ेगी, ठीक है, जल से। तो जल से जब आप क्रिया कराएंगे, समझिए स्टेप बाय स्टेप, तब आपको समझ में आएगा। तो पहले जब हम विरंजक चूर्ण है इसको नम कर लेते हैं जल के साथ क्रिया करके, तो हमारा क्या बन जाएगा, सी ए, ठीक है, यहाँ पर आपका ब्रेकर नहीं रहेगा, सॉरी, तो सी ए ओ एच का whole twice plus C L two, जो कि एक गैस है, ठीक है। तो समझ में आया। सबसे पहले हमने क्या किया है, विरंजक चूर्ण की जल से क्रिया करा दी है विरंजक चूर्ण को नम बनाने के लिए। तो ये आपका है विरंजक चूर्ण, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ विरंजक चूर्ण। ये है आपका जल, ये है आपका बुझा हुआ चूना, या आप इसे कह सकते हैं कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। तो मैं लिख देता हूँ कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है, हाइड्रोक्साइड। तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बना, ठीक है, और आपका chlorine C L two chlorine gas मुक्त हुई। अब देखिए आगे क्या कह रहा है कि एथिल अल्कोहल से, जब एथिल अल्कोहल को नम विरंजक चूर्ण के साथ मिलाकर आसवन किया जाता है तो chloroform बनता है। अभी चित्र में आपको और भी अच्छे से समझ में आगे आ जाएगा, ठीक है। तो देखिए अब हम क्या लेते हैं, एथिल अल्कोहल ले लेते हैं। एथिल अल्कोहल का फार्मूला होता है C H three C H two O H, या, या फिर आप लिख सकते हैं C two H five O H, ठीक है, बात एक ही है। प्लस इसकी अपक्रिया करा देंगे हम इस सी एल टू से। देखिए चार पदों में आपकी अपक्रिया होगी, तो इसे आपको अच्छे से समझना है, तभी आप अच्छे से कर पाएंगे बोर्ड एग्जाम में, ठीक है। तो जब इससे हम इसकी अपक्रिया करा देंगे तो सी एच थ्री पहले लिख देंगे, उसके बाद में एक कार्बन लेंगे तो एक कार्बन, एक हाइड्रोजन लेंगे तो एक हाइड्रोजन और वो, ठीक है, ये आपका बन जाएगा, और प्लस आपका बन जाएगा एच सी एल, ठीक है। तो देखिए सी एच थ्री हमारा हो गया बैलेंस, सी एच थ्री इधर। अब देखिए कार्बन इसमें कितने हैं, एक दो, दो कार्बन, तो एक दो कार्बन हो गया, ठीक है। हाइड्रोजन कितने हैं, पहले बैलेंस कर लेते हैं, तीन दो पाँच एक छः, तो यहाँ पर देखिए तीन एक चार ही है, तो दो यहाँ पर हम लगा देंगे, ठीक है, दो, तो चार दो छः हो गया। अब क्लोरीन कितना है, दो, तो यहाँ पर क्लोरीन कितना हो गया, दो हो गया, ठीक है। ये आपका एक बैलेंस रिएक्शन हो गया। इसका नाम है एथिल अल्कोहल, तो लिख देते हैं एथिल अल्कोहल। इसका नाम है आपका एसीटल्डिहाइड, एसीटल्डिहाइड, ठीक है। और इसका क्या नाम है आपको पता होगा, एच सी एल है आपका हाइड्रोक्लोरिक एसिड, ठीक है। तो समझ में आया। सबसे पहले हमने विरंजक चूर्ण को जल से अपक्रिया कराई तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड और क्लोरीन बना। फिर हमने एथिल अल्कोहल को क्लोरीन से अपक्रिया कराया तो आपका एसिटल्डिहाइड और एच सी एल बना, ठीक है। अब आगे देखिए मैंने आपको बताया कि चार पदों में ये अपक्रिया होने वाली है। तो आगे देखिए क्या होगा, तो यहाँ पर हमें क्या करना है, C H three C H O जो यहाँ पर आया है एसिटल्डिहाइड, ठीक है, C H three C H O को हमें फिर से क्लोरीन के साथ अपक्रिया करा देनी है सी एल टू से, थ्री सी एल टू से, ठीक है। तो आपका क्या बन जाएगा यहाँ पर, सी C L three C H O plus three H C L, ठीक है। देखिए सी आपका यहाँ पर देखिए कितने कार्बन है, एक दो कार्बन, यहाँ पर कितने हैं, एक कार्बन और यहाँ पर दो कार्बन, ठीक है। हाइड्रोजन तीन एक चार, यहाँ पर कितने हैं, एक और तीन चार, ठीक है। अब ऑक्सीजन देख लेते हैं, ऑक्सीजन एक है तो यहाँ पर भी ऑक्सीजन एक है, क्लोरीन तीन है तो यहाँ पर भी क्लोरीन तीन है, यानी कि आपका बैलेंस रिएक्शन हो गया। तो इसका नाम है एसिटल्डिहाइड, मैंने ऊपर आपको बताया। और इसका आपका क्या नाम है, इसका नाम है क्लोरीन। इसका नाम अब समझ लेते हैं, इसका नाम थोड़ा सा बड़ा है, देखिए क्या है, ट्राई, ठीक है, क्लोरो एसीटल्डिहाइड, एसीटल्डिहाइड, ठीक है, बड़ा नाम है तो इसको आप लोग याद रखिएगा। और क्लोरल, क्लोरल, ठीक है, तो यहाँ पर समझिए क्लोरल। तो देखिए क्या नाम है इसका, C C L three C H O, इसका नाम है ट्राई क्लोरो एसिटल्डिहाइड क्लोरल। ये आपको याद रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो तीन पद हो गया, अभी चौथा पद हम देख लेते हैं, उसके बाद में इसको फिर से एक बार समझते हैं। तो देखिए चौथा पद आपका क्या होगा, इस क्लोरल जो आपका आया है ये, इसकी अपक्रिया हमें करा देनी है two C C L three C H O, ये आपका क्लोरल हो गया। इसकी अपक्रिया हमें करा देनी है C A C A O H का होल ट्वाइस, ठीक है। इससे हमें इसकी अपक्रिया करा देनी है, थोड़ा सा बड़ा है, आपको समझना पड़ेगा यहाँ पर अच्छे से। तो देखिए इसकी अपक्रिया हमने क्या करा दी, सी ए ओ एच का होल ट्वाइस, जो कि हमारे पहले पद में आया था, सी ए ओ एच का होल ट्वाइस कैल्शियम हाइड्रोक्साइड से। तो आपका यहाँ पर फाइनली जो बन जाएगा वो बनेगा two C H C L three plus H C O O का होल ट्वाइस सी ए, ठीक है। अब इसका नाम देखते हैं, इसका नाम है जो आपको बनाना था क्लोरोफॉर्म, क्लोरोफॉर्म, ठीक है। ये एच सी डबल ओ का होल ट्वाइस और सी ए क्या है आपका, calcium formate, calcium, calcium formate, ठीक है। तो देखिए चार पदों में हमारी अपक्रिया हुई है। सबसे पहले देखिए जब एथिल अल्कोहल को नम विरंजक चूर्ण के साथ मिलाकर आसवन किया जाता है तो क्लोरोफॉर्म बनता है। तो सबसे पहले हम विरंजक चूर्ण को नम हमने बनाया, एच टू से अपक्रिया कराया तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड और क्लोरीन बना। फिर हमने क्या किया, एथिल अल्कोहल जो कि हमें ऊपर दिया गया था, एथिल अल्कोहल का क्लोरीन से अपक्रिया कराया तो एसिटल्डिहाइड बना, ठीक है। और जब एसिटल्डिहाइड की क्लोरीन से अपक्रिया कराई तो ट्राई क्लोरो एसिटल्डिहाइड क्लोरल बना, ठीक है। ये आपका बना, ये आपको याद रखना है। उसके बाद में देखिए हमारा क्या है, जब हमने इस ट्राई क्लोरो एसिटल्डिहाइड क्लोरल की सी ए ओ एच का होल ट्वाइस यानी कि कैल्शियम हाइड्रोक्साइड से अपक्रिया कराई तो क्लोरोफॉर्म और कैल्शियम फॉर्मेट आपका बन गया, ठीक है। इसकी अपक्रिया हमने ऊपर वाले से कराई है सी ए ओ एच का होल ट्वाइस, तो ये आपका बन चुका है, ठीक है। इसका मैं PDF डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप लोग जाकर वहां से डाउनलोड कर लीजिएगा। आगे देखिए क्या है, तो अब आगे बढ़ते हैं, इसके चित्र को समझते हैं।
तो देखिए अब हम इसके चित्र को समझते हैं। तो चित्र को कैसे समझेंगे, समझिए। देखिए यहाँ पर आप लिख सकते हैं कि एक गोल पेंदी का फ्लास्क है। देखिए ये एक गोल पेंदी का फ्लास्क है, ठीक है, जिसमें क्या क्या लिया गया है, 200 ग्राम बिरंजक चूर्ण। देखिए बिरंजक चूर्ण 200 ग्राम है, ठीक है, और 400 ml जल है। जल कितना है यहाँ पर, 400 ml। बिरंजक चूर्ण और जल के मिश्रण को एक, ये आपका क्या है, गोल पेंदी का फ्लास्क है, ठीक है, इसमें लिया गया है। और क्या लिया गया है इसमें, आगे देखिए जल से बनी ले को 50 मिली, ये देखिए 50 एम एल एथिल अल्कोहल या फिर एसीटोन, ठीक है, एसीटोन लेकर जल उष्मक के ऊपर गर्म करते हैं। यानी कि आपको इस जो ये गोल पेंदी का फ्लास्क है इसमें क्या लेना है, एथिल अल्कोहल 50 एम एल, बिरंजक चूर्ण 200 ग्राम और जल 400 एम एल लेकर क्या करते हैं हम लोग, इसमें गर्म करते हैं इसमें, ठीक है, किसकी सहायता से, बर्नर की सहायता से। ये आपका क्या है, बर्नर है, ठीक है, जिससे जो है ये आग निकल रही है। तो इसकी सहायता से हम इतनी चीज़ों को गर्म कर सकते हैं। आप एसीटोन ले सकते हैं या फिर एथिल अल्कोहल, कोई एक ले सकते हैं, दोनों को नहीं, ठीक है। तो किसी एक से आप बना सकते हैं, क्योंकि chloroform बनाने की दो विधियां, या तो एसीटोन से या तो एथिल अल्कोहल से। तो हमने एथिल अल्कोहल से बनाया है, ठीक है। तो इन सभी को लेकर क्या करते हैं हम, इस बालू उष्मक की, ये जल उष्मक जो है, इसकी सहायता से, बर्नर की सहायता से हम इस गोल पेंदी में उपस्थित इन सभी चीज़ों को गर्म करते हैं, ठीक है। अब आगे देखिए, जब हम गर्म करते हैं जिससे जल तथा chloroform का मिश्रण आसवित होकर जल से भरे ग्राही पात्र में इकट्ठा हो जाता है। यानी कि जो आपका ये है chloroform, ठीक है, और जल, chloroform और जल, इसमें क्या होगा, जब इन दोनों की अपक्रिया होगी, अभी मैंने आपको reaction बताया है, तो क्या बनेगा, chloroform बनेगा और जल बनेगा। तो ये दोनों क्या होते हैं, इस संघनित्र, ये एक संघनित्र है, ठीक है, इस नली की सहायता से आया और इसमें इकट्ठा हो गया, जिसमें क्या है, जल है। जल कैसे है, यहाँ से देखिए ठंडा जल इसके अंदर जा रहा है, ठीक है, ठंडा जल गया, यहाँ से ठंडा जल इसके अंदर ले जाया गया, ठीक है। तो देखिए इन सभी की अपक्रिया हुई, chloroform बना, वाष्पित हुआ, ठीक है। तो इसका आसवन किया गया। आसवन का मतलब किसी भी द्रव को गर्म करके किसी दूसरे स्थान पर भेजना और उसे फिर से ठंडा करना ही आसवन कहलाता है। तो देखिए इस द्रव को सी एच सी एल थ्री को वाष्प के रूप में इस संघनित्र में भेजा गया और किसको, जल को, ठीक है। मिश्रण आसवित होकर जल से भरे ग्राही पात्र में इकट्ठा कर दिया गया। अब देखिए जो ये आश्रित द्रव नीचे वाले अंश एकत्र, इसमें एकत्रित हो जाएगा। ये जो आपका है ये ग्राही है, क्या होगा, इस, इसमें जल है और ये जो आपका है यहाँ पर ये ग्राही है। ये क्या है, ये जो बॉक्स है आपका ये ग्राही है, ठीक है। तो देखिए सिंपली मैं एक बार और बता देता हूँ, इसमें एथिल अल्कोहल और विरंजक चूर्ण और जल को लेकर इसमें गर्म किया गया बर्नर की सहायता से। यहाँ से chloroform बना, chloroform और जल को इस संघनित्र में भेजा गया, इस संघनित्र में, जिसमें ठंडा जल प्रवाहित किया गया था, ठीक है। अब ठंडा जल प्रवाहित किया गया तो यहाँ पर क्या हुआ, क्लोरो जो आपका chloroform है, ये देखिए जो मैंने ब्लू से दर्शाया यहाँ पर, ये आपका chloroform है, chloroform, तो देखिए संघनित्र से जब आया तो chloroform द्रव अवस्था में परिवर्तित हो गया। किसमें? ग्राही में। ये एक ग्राही है जिसमें chloroform द्रव अवस्था में परिवर्तित हो गया और जल को पृथक कर लिया गया, ठीक है। अब क्या होगा, इसमें अगर कोई अम्लीय अशुद्धियां हैं तो इसे NaOH के विलयन द्वारा धोकर फिर से जल और इसमें निर्जल CaCl2 मिलाकर पुनः आसवित कर लेंगे और आपको शुद्ध chloroform प्राप्त हो जाएगा, ठीक है। तो चित्र समझ में आया? एक बार पुनः समझ लेते हैं कि जब एथिल अल्कोहल 50 ml लेकर विरंजक चूर्ण 200 ग्राम और जल 400 मिली लेकर किसमें, गोल पेंदी के फ्लास्क में लेकर हम बर्नर की सहायता से गर्म करते हैं तो chloroform और जल जो है यहाँ से आकर संघनित्र में इकट्ठा हो जाता है, ठीक है। संघनित्र में क्या है, ठंडा जल प्रवाहित किया गया है। संघनित्र में इकट्ठा होने के बाद वो ग्राही में चला जाता है जिसमें chloroform अलग हो जाता है और जल अलग हो जाता है, ठीक है। तो इस प्रकार से आपका शुद्ध chloroform बन जाता है। तो ये चित्र आपके समझ में आया, बहुत ही ईजी है। अब आगे देखिए हम कुछ भौतिक गुण इसके समझ लेते हैं। PDF मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप लोग जाकर जरूर देख लीजिएगा। तो देखिए अब हम इसके भौतिक गुण को समझते हैं। भौतिक गुण का मतलब physical properties. तो देखिए यह एक रंगहीन, यानी कि इसमें रंग नहीं, ये मीठी गंध वाला ज्वलनशील द्रव है, यानी कि ये एक द्रव है जो कि रंगहीन है, बिना रंग का, गंधहीन है, गंध वाला है, ठीक है, मीठी गंध वाला और ज्वलनशील द्रव है। इसका क्वथनांक इकसठ डिग्री सेल्सियस तथा घनत्व जो है एक दशमलव चार आठ पाँच है। यह जल में अविलेय है, यानी कि जल में ये विलेय नहीं है, और ईथर व अल्कोहल में विलेय है, यानी कि ईथर और अल्कोहल में आसानी से घुल जाता है। विलेय का मतलब घुलनशीलता, ठीक है, यानी कि घुलती है या नहीं, तो जल में ये नहीं घुलती है और ईथर व अल्कोहल में घुलती है, ठीक है। इसकी वाष्प को सूंघने पर कुछ समय के लिए मूर्छा आ जाती है, यानी कि अगर आप इसकी वाष्प को सूंघते हैं तो कुछ समय के लिए आपको मूर्छा आ जाएगी, ठीक है। इसी गुण के कारण इसका उपयोग निश्चेतक के रूप में किया जाता है, जो शल्य चिकित्सा में निश्चेतक के रूप में किया जाता है। हम रासायनिक गुण एक देख लेते हैं इंपॉर्टेंट कि ऑक्सीकरण। रासायनिक गुण में हम ऑक्सीकरण देखेंगे। तो जब सूर्य के प्रकाश में chloroform वायु में खुला रखने पर फास्जीन या कार्बोनिल क्लोराइड गैस बनाती है, यानी कि अगर chloroform को खुले वायु में रख दिया जाए तो वो फास्जीन गैस बना लेगी, जो कि अत्यंत विषैली गैस होती है। इसी को हम कार्बोनिल क्लोराइड भी कहते हैं। तो देखिए हम C H C L three को, C H C L three, इसको मैं ऑलरेडी बता भी चुका हूँ, ठीक है। इसको अगर हम लोग ऑक्सीजन की उपस्थिति में रख दें, ऑक्सीजन में रख दें, ठीक है, ऑक्सीजन में नहीं, यानी कि प्रकाश की उपस्थिति में अगर हम इसे रख दें, प्रकाश की उपस्थिति, ठीक है, तो प्रकाश की उपस्थिति में तो ऐसा क्या बनेगा इसमें, यानी कि जब chloroform को, chloroform के दो मॉलिक्यूल को ऑक्सीजन के तीन मॉलिक्यूल के साथ अपक्रिया कराई जाएगी तो आपका सी ओ सी एल टू बनेगा plus C L two plus H two O बन जाएगा, ठीक है। और ये जो है आपकी गैस है, फास्जीन, क्लोरीन भी गैस है। तो यहाँ पर मैंने आपको बताया कि जब chloroform को हम लोग क्या करते हैं, सूर्य के प्रकाश अथवा वायु में खुला रख देते हैं तो फास्जीन गैस बना लेती है। इसका नाम क्या है, फास्जीन। इससे हम कहते हैं कार्बोनिल क्लोराइड, जो कि अत्यंत विषैली गैस है और क्लोरीन और जल बनता है, ठीक है। ये आपका है chloroform, chloroform यानी कि अगर chloroform को प्रकाश की उपस्थिति में खुला रख दिया जाए तो वो ऑक्सीजन से अपक्रिया कर लेती है और फास्जीन गैस बनाती है, जो कि एक विषैली गैस है, ठीक है। तो प्रकाश की उपस्थिति में ये अपक्रिया इसके साथ होती है। अब मैंने आपको बताया कि फास्जीन को गहरे रंगीन बोतलों में क्यों रखा जाता है, इसका कारण मैंने आपको बताया, तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उस वीडियो को आप जाकर देख लीजिएगा। यहाँ पर भी मैं बता लेता हूँ कि जो chloroform होता है उसको गहरी रंगीन बोतलों में क्यों रखा जाता है, क्योंकि वो प्रकाश की उपस्थिति में वायु से क्रिया कर लेगा और वो फास्जीन बना लेगा, ठीक है। इसीलिए इसे हम लोग क्या करते हैं, बोतलों में रखते हैं। तो ये समझ में आया, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अब देखिए हम लास्ट अपना टॉपिक देखते हैं, पांचवा उपयोग। उपयोग आपके इतने हैं, सभी का मैं PDF डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो उपयोग देखिए क्या है, फर्स्ट दवाइयों के रूप में, मेडिसिन के रूप में इसका उपयोग किया जाता है। सेकंड है जीवाणुनाशक के रूप में, यानी कि बैक्टीरिया को मारने के में इसका उपयोग किया जाता है। तीसरा है सुगंधित पदार्थ के रूप में, ठीक है, यानी कि जो मटेरियल होते हैं सुगंधित, उनके रूप में इसका प्रयोग किया जाता है। चौथा है लाख, रबड़, चर्बी आदि के विलायक के रूप में, यानी कि जो लाख होती है, रबड़, चर्बी जो होती है, इसके विलायक के रूप में भी इसका उपयोग किया जाता है, क्योंकि यह एक द्रव है, ठीक है। पांचवा देखिए टेफ्लॉन के निर्माण में, तो टेफ्लॉन मैंने आपको बताया है जो बहुलक चैप्टर है उसमें, ठीक है, तो टेफ्लॉन के निर्माण में भी इसका उपयोग किया जाता है। और लास्ट जो है आपका ये थर्टी परसेंट, तीस परसेंट ईथर में इसका विलयन शल्य चिकित्सा में निश्चेतक के रूप में भी इसका उपयोग किया जाता है, यानी कि तीस परसेंट ईथर में अगर इसका विलयन लिया जाए तो वो शल्य चिकित्सा में निश्चेतक के रूप में भी कार्य करेगा। तो इतना उपयोग आप याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आएगा। पूरा वीडियो मैंने आपको बताया, इसका PDF भी आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा, तो जाकर download कर लीजिएगा, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट ये आपका टॉपिक है। तो I hope कि आपको सब कुछ समझ में आ चुका होगा। इससे पहले जो मैंने प्रयोगशाला विधि बताया उसको भी आप जाकर देख सकते हैं। तो इस video में फ़िलहाल इतना ही। अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। Thank you.